हेलो वर्यवन दिस इस विपिन हीर आयम अगेन के बैक विद्वाइन वीडियो आवर चैनल एजूकेशनल हाइक और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग अंडेस्टैंडिंग सेकुलरिज्म क्लास एक्ट की सिविक्स का पार्ट सेकंड कवर करेंगे देखें पार्ट फर् सेस्टी के तीनों पार्ट के हिस्ट्री के जोगर्फी के सिविक्स के चैप्टर के विडियो हमारे चैनल एजूकेशनल हाइक पे लगातार आप सभी को मिलना है तो उसे से रिगार्डिंग अंडेस्टैंडिंग सेकुलरिज्म का ये पार्ट सेकंड है तो आईए इस वीड को स्टार्ट करने का जो पहला टॉपिक है वह यह है कि वाइज इंपॉर्टेंट उप्रेट करने के पीछे क्या इंपॉर्टेंट्स है तो आईए इस टॉपिक को जानते हैं जैसा कि लास्ट वीडियो में हमने कवर किया था उसमें हमने यह जाना था कि सभी धर्म के लोगों को एक बराबर मानना यह आप यह भी कह सकते हैं कि रिलिजन को स्टेट की पावर से सप्रेट रखना ऐसा क्यों किया जाता है ऐसा इसलिए किया जाता ही जो भी डिमोकर्टिक फॉर्म आफ गॉर्मेंट होती है वो अच्छे तरीके से रन कर सके वहाँ पर किसी प्रकार को कोई भी सिविल वार य जितने भी देश हैं सभी देशों में एक से अधिक धर्म के लोग रहते हैं ओके आगे विजिन दीस रिलिजन ग्रॉप्स देयर विल मोस् लाइकली टू वन गुरूप दैटी लेकिन आपने देखा होगा कि जितने भी देश हैं वहाँ पर हर देशों में कोई ना कोई एक लोग में होते हैं मतलब कि किसी ने किसी एक धर्म के लोग जाधा संख्या में होते हैं इस इस मेज़ॉर्टी देश्ट ग्रॉप अगर उस पर्टिकूलर देश में जाधा है अगर उन्हीं के पास टेट की पावर आ जाएगी तो लोग क्या करेंगे लोग अपने पावर का मिस्यूस करेंगे वह लोग अपने पावर का यूजक करके उन लोगों को डिस्क्रिमिनेट करने की कोशिश करेंगे जो संख्या में कम है ठीक है फिर से एक बार बता दे रहा हूं आपको धान दीजेगा आप लोग ठीक है सबोस्करिए किसी एक particular country में किसी particular क्या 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 है community as region के लोगों की संख्या जादा है और अगर उन्हीं के पास state की power आ जाये तो वो लोग क्या करेंगे वो लोग minorities communities के लोगों को discriminate करने की कोशिश करेंगे उनको हर particular stage पर उनसे भेदभाव करने की कोशिश करेंगे ठीक अब आगे चलते हैं this tyranny of the majority could result in the discrimination and at times even the killing of religious minority ठीक है यह जो majority अगर majority लोग के पास state power आ जाएगी suppose करिए कोई एक देश है वहां पर क्या क्या केते हैं एक community के लोग 100 हैं और other communities के लोग 1,2,3,4 ऐसे संख्याम हैं तो जो majority में हैं वो लोग क्या करेंगे अगर उनके पास state power आ जाएगी तो जाहिर सी बात है वो minorities को dominate करेंगे minorities के लोगों के उपर अत्यचार करेंगे उन्हें मारेंगे पीटेंगे उन्हें दबाने की कोशिश पूरी तरीके से करेंगे प्रिक आगे चलते हैं देखे के रहा है कि एक democratic form of government में यह सब चीज़ें नहीं होती है अगर democratic form of government है और secular model को adopt किया है तो वहां पर यह majority और यह minority ऐसी चीज़ें नहीं होती है ठीक वहां पर हर एक particular person के पास यह right होता है कि वह किसी भी religious को promote करे या किसी भी religion को follow करे वहां religious के basis पर कोई भी discrimination नहीं होता है कहां पर ऐसी country जो democratic form of government होती है और जहां पर secular model adopt किया गया होता है जैसे हमारी country इंडिया है हमारी country इंडिया में जो majority of जो भी religion majority में है वो religion के लोग minority religion के उपर अत्याचार नहीं करते हैं क्यों क्योंकि हमने secular model adopt किया है और यहां पर सभी religion के लोगों को equally treat किया जाता है और हमारे इंडियन constitution में यह as a fundamental light है ठीक आगे चलते हैं therefore the tyranny of the majority and the violation of fundamental rights that can result is one reason why is it important to separate the state and religion in democratic society यहीं बताए ना कि क्या केते हो यही एक मात रिजन है majority की tyranny fundamental lights पे और minority community के उपर नहों इसलिए क्या केते है religion को state की power से अलग रखा गया है मैं एक बार फिर से बता दूँ आपको कि क्या किते हैं religion को state की power से क्यों अलग रखा गया है religion को state की power से इसलिए अलग रखा गया है कि जो भी religion majority में हो जो भी religion ज्यादा संख्या में हो वो कम संख्या वाले religion के ऊपर अत्याचार ना कर सके और fundamental rights का violation ना कर सके तो I hope यहां तक समन में आ गया है हम लोग next paragraph क्यों बढ़ते हैं and as another reason that is important to separate religion from the state in democratic society is because we also need to protect the fundamental of individual to exist from their religion, embarrass another religion or have the freedom to interpret religious teaching differently देखो यह another reason करा, another reason में यह यह बताने की कोशिच कर रहा है कि democratic form of government में जहां पर secular model adopt किया होता है वहां पर हर एक individual के पास यह rights होते हैं, हर एक individual के पास यह freedom होता है कि वो किसी भी religious को follow करे, किसी भी religious को propagate करे, profess करे ठीक, और उसके बाद ऐसी particular countries में सभी religious को अलग-अलग, सभी religious के लोगों को अलग-अलग तरीके से पढ़ाया भी जाता है ठीक, तो यह भी एक क्या केता है, reason है आपके, इसके पीछे की religious को क्यों state की power से अलग रखा गया है अब आगे चलते है To understand this point better, let us take the practice of untouchability आये इस point को और अच्छी तरीके समझते हैं, एक बहुत ही beautiful example की मदद से और वो example है untouchability का ठीक, you might feel that you dislike this practice within Hinduism and therefore you want to try and reform it देखे हिंदू, according to Varna system, Varna system के according जो हिंदू है, वो चार काटेगरिस में divide ब्राह्मन, छत्रिय, सूद्रवेश, ठीक, तो जो अपर कास्ट के लोग हैं, वो लोवर कास्ट के लोगों को as a untouchable, as a so called caste कहके उन्हें discriminate करते थे तो ये चीजें कहीं न कहीं गलत थी, जैसे जैसे time change होता गया, इन चीजों में बदलाव आता गया और अब तो हमारे इंडियन constitution के article number 17 में ये mention कर दिया गया है कि untouchability is a social evil अगर कोई आज के समय में untouchability जैसे चीजे करता है, तो उसे एक punishable offense मान कर उसे सजा दे दी जाएगी ये हमारे इंडियन constitution के article number 17 में लिखा हुआ है कि untouchability is a punishable offense or social evil आगे चलते हैं, however if state power was in the hand of those Hindus who support untouchability, then do you think that what would have an easy tax to try and change this ये कह रहा है कि आप support करिये कि क्या करते हैं, state की power उन हिंडू persons के पास आ जाती है, जो untouchability को support कर रहा है तब आप सोचे कि क्या होगा, तब आप सोचे कि society कैसी होगी, आगे चलते हैं Even if you were part of the dominant religion group, you might face a lot of resistance from fellow members of your community These members who have control of state power might say that there is only one interpretation of Hinduism and that you do not have the freedom to interpret these differently ये कह रहा है, suppose करिये कि जो एक religion की लोग, एक particular country में majority में हैं अगर उनके पास state की power आती है, तो वो क्या करेंगे जाहिर सी बात है, अगर जो particular majority के लोग एक state में हैं और उनके पास state की power आती है, तो फिर वो अपने power को अपने religion power को पूरे के पूरे country में dominate करने की कोशिच करेंगे अपना अधिपत्य स्थापित करने की कोशिच करेंगे ये figure आप लोग देखें, इस figure में बहुत अच्छी तरीके से represent कर रहा है ये secular model को, मस्जीद है, मंदीर है, गुरुद्वारा है उसके बाद क्या कहते है, चर्च का जो सेंबल होता है, ठीक है, क्रॉस का, वो सारी चीज़े है लेकिन सभी एक साथ रह रह रहे है, ठीक है, सभी अपने religion को follow कर रहे है और सभी religion को equally treat के जा रहा है, तो ये एक बहुत ही good example है secularism का, अब हम आगे चलते है तो देखे इस particular video का जो last topic है, वो ये है what is Indian secularism, Indian secularism का मतलब क्या है, तो आई ये जानते है ठीक, the Indian constitution mean that, that the Indian state be secular हमारे Indian constitution नहीं ये कह दिया है, कि हमारा India एक secular model पे based country है, मतलब एक धर्म निर्पेक्छरास्त है धर्म निर्पेक्छरास्त का मतलब है, कि सभी धर्म के लोगों को एक बराबर value दी जाएगी सभी धर्म के लोगों के बीच में किसी प्रकार की कोई inequality और discrimination नहीं होगा ऐसा इसलिए किया गया था, हमारे constitution makers को ये पता था कि अगर हम किसी एक religious को promote करेंगे, तो in future हमारी country इंडिया में civil war जैसे conditions create हो सकती है जिसके लिए हमारे constitution makers ने इंडिया को एक secular model पे based country बनाया अब हम आगे चलते हैं एक ओर्डिंग तो दा constitution, only a secular state can release its objective to ensure the following ठीक, constitution के according वो country है, जहां पर secular model है, उन country में यही यह objectives हो सकते हैं अब यह objective कौन-कौन से हैं, आई धान देते हैं पहला, that one religious community does not dominate other पहला objective यह होगा, secular countries में कि जो भी religious community, एक religious community, दूसरे religious की लोगों को dominate नहीं कर सकती मतलब, एक religion के लोग, दूसरे religion के लोगों को dominate नहीं कर सकते हैं मतलब, उनके ओपर अपने ही खुमत नहीं जमा सकते दूसरा, that some member do not dominate other member of the same religious community मतलब, एक धर्म के लोग, अपने ही धर्म के लोगों को भी dominate नहीं कर सकते ठीक, same religious के लोग, अपने ही religious के लोगों को dominate नहीं कर सकते हैं, उनके ओपर अपना अधिकार वगेरा नहीं जमा सकते हैं, उनको तबाह नहीं सकते हैं और तीसरा कह रहा है, that the state does not enforce any particular religion, nor take away religious freedoms of individual और state, जो government है, वो किसी एक धर्म को, किसी एक धर्म को, क्या करते हैं, पूरे country में implement नहीं कर रहा है, और उसके साथ-साथ, वो किसी भी particular individual का right to freedom of religion, right भी नहीं छीन रहा है ठीक है, इस objective को एक बार फिर से समझेगा, state क्या कर रहा है, state क्या करते हैं, एक ही particular religion को, पूरे country पर इनफोस नहीं कर रहा है, उसके बाद, वो क्या क्या करते हैं, individual का right to freedom of religion है, उसको उससे नहीं छीन रहा है means, secular country में हर एक individual के पास यह rights होता है, कि वो किसी भी religion को follow करें, उसे profess करें, उसे propagate करें, अब आगे देखते हैं, the Indian state work in various way to prevent the above domination, first, it's use a strategy of distancing itself from religion देखें, हमारा जो Indian state है, वो इस domination से बचने के लिए, इस majority of domination से बचने के लिए, बहुत सारे चीचे करता है पहला, जैसे कि state को, state की power को religious से अलग रखना, दूसरा, the Indian state is not ruled by religious group and not does it support anyone religion अब देखो, यह कह रहा है, दूसरे में, कि India एक ऐसा state है, जो किसी एक single religious group के दौरा नहीं चला जा रहा है और नहीं, ना तो किसी एक single religion को promote कर रहा है, ठीक, इसको फिर से धान दीजागा, second point में यह कह रहा है कि Indian state ना तो किसी religion एक single religion के गुरूप के दोरा चला जा रहा है और ना ही किसी एक single religion को ये promote कर रहा है आगे चलते हैं इन इंडिया, government spaces like law court, police station, government school and offices are not supposed to display or promote any one religion ये कह रहा है कि country में, हमारे country में जाए police station हो चाहे आपका court हो, चाहे government schools हो, चाहे offices हो कोई भी जगा हो, कोई भी particular जगा, कहीं पर भी आप देखेंगे कि कोई भी particular offices, जो भी ये departments है ये किसी भी एक single religion को promote नहीं करते हैं क्यों? क्योंकि इंडिया का ऐसी country है, जो secular model पर based है यहाँ पे सभी religious को equality rate किये राता है तो I hope ये वीडियो आप लोग को पसंदा